Hello everyone, welcome back on my YouTube channel biology village. Guys, आज हम बात करने जा रहे हैं फिफ्थ क्रॉप, जिसे बोलते हैं KAPOK. एज पर गाइडेंस आपको बताना चाहता हूँ कि जो UP PGT जिसे हम बोलते हैं, जो कि एग्ज़ाम कराया जाता है secondary education service selection board, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग आपकी चार क्रॉप जो है सिलेबस में है, जिन्हें हम बोलते हैं jute, cotton, sun hemp and coir. अब आता है आपका UP PSC का सिलेबस। UP PSC के सिलेबस में कोई भी क्रॉप नेम के थ्रू नहीं दी गई कि पार्टिकुलर क्रॉप्स नहीं, बल्कि उसमें आता है कि फाइबर यील्डिंग क्रॉप्स आपको स्टडी करनी है, ठीक है। तो एज पर UP PSC जो कि GIC जो गवर्नमेंट इंटर कॉलेज है, वहाँ पे जो वैकेंसीज हैं उनके सिलेबस के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो हमें फाइबर यील्डिंग क्रॉप्स के बारे में बात करना है, not particular four crop. तो हमने ऑलरेडी जो मेंशन थी एस एस ऐसी एस एस बी वाले सिलेबस में, जो UP PG, PGT biology बोलते हैं उसे हम लोग, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग तो सिलेबस कंप्लीट है। अब हम बात करते हैं UP PSC जिसमें फाइबर यील्डिंग क्रॉप्स की बात करनी है। तो गाइस हम इसमें क्रॉप पढ़ाने चाह रहे हैं KAPOK, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्रॉप्स है and it is used as a substitute of jute. हम ऑलरेडी भी थोड़ा सा डिस्कस पहले कर चुके हैं जूट वाले सेक्शन में। अब हम इसे कम्प्लीटली स्टडी करेंगे कि KAPOK रियल में क्या होते हैं, एग्रोनॉमिक कंडीशंस क्या है, फाइबर की जो विस्तार से उनकी फीचर्स, उनकी क्वालिटीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे गाइस। तो सबसे पहले देखते हैं गाइस KAPOK क्या मतलब होता है इसका। ये fibre yielding crop as already I told you in section jute, ठीक है, जूट वाले पार्ट में मैंने बताया था कि KAPOK क्या होता है, फाइबर यील्डिंग ट्री जो कि जूट के substitute के रूप में यूज किया जाता है, या बहुत सारी ऐसे आइटम बनाए जाते हैं जहाँ पे जूट और KAPOK के फाइबर मिलके एप्लीकेंट होते हैं, ठीक है गाइस। अब हम यहाँ पे इसकी एक डिटेल स्टडी करेंगे तो इसका कॉमन नेम क्या होता है, इसे हम बोलते हैं सिल्क कॉटन ट्री, ठीक है, सिंपल। बॉटनिकल नेम होता है इसका सीबा पेंटेंड्रा, ठीक है। इसके दूसरे नाम भी आजकल उसमें है थोड़ा सा, जैसे बॉम्बेक्स पेंटेंड्रा या एरियोडेंड्रॉन अनफ्रैक्टोसम, ठीक है, ये इसके बॉटनिकल नेम, मगर आपको ध्यान रखना है गाइस ये वाला सीबा पेंटेंड्रा। फैमिली होती है बॉम्बेसी, ठीक है। अब हम इसके थोड़ा यूज़ करते हैं, इसका डायग्राम क्या होता है, किस तरीके से इसका जो ट्री होता है, देखिए ट्री है ये, आपको अगर क्लियर करके दिखाएं तो बड़े इस तरीके से इस पर स्पाइंस होते हैं, इसके जो स्टेम होता है, और ये इसका फाइबर्स होते हैं, किस तरीके से फाइबर डेवलप होते हैं प्लांट में, उसका एक फिगर देख लेते हैं। इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट थोड़ा डिस्कस करते हैं कि जो फाइबर हमने अभी तक स्टडी किए हैं, चार फाइबर, उनके कंपेयर में इसकी क्या पोजीशन से देखते हैं। क्योंकि अभी हमने तक जो फाइबर्स पढ़े उसमें दो कैटेगरी के फाइबर पढ़े, एक तो बास्ट फाइबर्स और दूसरे पढ़े हैं सरफेस फाइबर, जैसे कॉटन पढ़ा था सरफेस फाइबर और सन हेम्प एंड जूट पढ़े थे आपके बास्ट फाइबर में। अब हम ये पढ़ रहे हैं आपका एक नेक्स्ट प्लांट KAPOK. तो KAPOK के बारे में अगर हम बात करें तो ये भी जो है एक फ्रूट से मिलने वाला है। देखिए अभी तक हमने बात करी थी स्टेम से मिलने वाले, जो उन्हें बोलते थे बास्ट फाइबर। अब हम बात कर रहे हैं फ्रूट से मिलने वाले या सीड से मिलने वाले। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कॉटन। कॉटन को हमने कहाँ से लिया था? सीड के टेस्टा से प्राप्त करा था फाइबर, ठीक है। इसके बाद हमने कॉयर को कहाँ से प्राप्त करा था? फ्रूट के मीजोकार्प, जो मिडिल पार्ट होता है फ्रूट के, उससे प्राप्त करा था। मतलब सीड या फ्रूट एक ही बात है कि सीड के अंदर जो होते हैं, फ्रूट के अंदर सीड होते हैं। अब इसके बाद फिर आ गया फ्रूट। जो KAPOK है इसमें फाइबर कहाँ से स्टेट करते हैं? Inner wall of the fruits. ये पहले ध्यान रखें आप, तीनों डिफरेंट पोजीशन से इन तीनों को हम क्या कहेंगे? सरफेस फाइबर कहेंगे, क्योंकि सीड से जो फाइबर प्राप्त होते हैं उन्हें बोलते हैं सरफेस फाइबर्स गाइस, ठीक है। देखिए testa of the seed, mesocarp of the fruits, inner wall of the fruits, ठीक है। ये इसे ध्यान रखें कि कॉयर और कॉटन के कंपेयर में both are surface fibre but their locations of the obtained plant होते हैं फाइबर, उनके अकॉर्डिंग थोड़ा सा डिफरेंस है। सीड से प्राप्त होता है और फिर टेस्टा से कॉटन में, फ्रूट के मेसोकार्प से कॉयर प्राप्त होती है। इसी तरीके से फ्रूट की इनर वाल से प्राप्त होता है KAPOK fibres. अब इन फाइबर्स के क्या फीचर्स होते हैं उन पर डिस्कस करते हैं गाइस, देखते हैं। ये जो फाइबर्स होते हैं कहाँ से ऑब्टेन होते हैं? Inner wall of the fruits, हम ऑलरेडी बता चुके हैं। Opposite to cotton which are obtained from the testa of the seeds, ठीक है। सेकंड पॉइंट है best known among the tree fibres, tree because unique places in the fibre trade due to peculiar quality. इसका जो ट्रेड है, इसकी जो मार्केटिंग है वो बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक है, और उस वो क्यों है? कुछ स्पेसिफिक या पिक्यूलियर फीचर्स होते हैं इन फाइबर्स में, जैसे स्प्रिंगीनेस, मतलब स्प्रिंग जो होता नहीं, इलास्टिसिटी, रेजिलेंस और बर्मिन प्रूफ। बर्मिन का मतलब होता है कुछ ऐसे एनिमल जो प्लांट को हार्मफुल होते हैं प्लांट के लिए। बर्मिन मतलब कुछ पैथोजेंस या कुछ एनिमल, स्पेशली एनिमल की बात करते हैं। जब हमने आपको वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट पढ़ाया था तो हमने उसमें पूरा आपको बर्मिन का टॉपिक पढ़ाया था। बर्मिन क्या होता है? बर्मिन मतलब एनिमल जो प्लांट को अटैक करते हैं, उन्हें नुकसान पहुंचाते हैं, तो ये बर्मिन प्रूफ होता है। कहने का मतलब इस पर प्लांट अटैक नहीं कर सकते, ठीक है। ये तीन प्रॉपर्टीज़ मेक KAPOK आइडियली, देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात, ठीक है। किसी दूसरे फाइबर से ही काम हो सकता है, but particular stuffing material, pillow, cushions and other जो अपहोल्स्ट्री के जो आर्टिकल है उन सब के लिए सबसे अच्छा जो मटेरियल है वो आपका है KAPOK fibres. ये इंपॉर्टेंट बात है। पहले हमने जूट की बात करी थी, कॉटन में भी बात करी थी, कॉयर में भी बात करी थी, बट जो आइडियली आइडियल मटेरियल है वो है आपका KAPOK मटेरियल पूरी इंडस्ट्री के लिए। आप articles, stuffing mattresses, pillow and cushions, ठीक है। इसके बाद इसकी कुछ और प्रॉपर्टी होती है, जैसे इसके तीन फीचर्स और हम बात करेंगे। लाइटनेस, हल्के बहुत होते हैं, वाटर रिपेलेंसी प्रॉपर्टी होती है and high degree of buoyancy, मतलब उत्प्लवता जिसे हम हिंदी बोलते हैं, उसकी वजह से कितनी होती है, five times more than cork. Cork में जो ऊपर वाटर के तैरने की जो पावर होती है उससे फाइव टाइम्स ज़्यादा होती है यहाँ पे। इन तीन क्वालिटी की वजह से दिस फाइबर जो है valuable for making life saving belt. अभी बताएंगे ये लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है। लाइफ जैकेट्स आपको इसके नीचे दिखाएंगे, ये देखिए, ठीक है। लाइफ बॉयज़ एंड नवल, नवल उसमें भी आया था, जैसे पहले क्वायर में पढ़ाया था, नवल लाइफ सेविंग appliances मतलब इंस्ट्रूमेंट। इसके बाद मिलिट्री, देखिए मिलिट्री मतलब थल सेना, नवल का मतलब होता है जल सेना, ठीक है। तो नवल में भी काम आता है और मिलिट्री वालों के काम आता है। कहाँ पे काम आता है देखिए आप लोग देख रहे हैं, ये आपके हैं नवल, सॉरी ये मिलिट्री के लोग हो गए। और जो नवल की बात करते हैं तो ये वाला आइटम देखिए, ये जो आइटम होगा ये क्या होता है, एयरफोर्स वाले लोग यूज करते हैं, या फिर जो हमारी थल सेना है, जल सेना जो होती है भाई, ठीक है, उनके काम आते हैं आइटम्स। अभी और दिखाएंगे आपको, ये देखिए ये आइटम जो होते हैं ये किसके काम आते हैं, नवल वालों के काम आते हैं। इसके बाद ये वाले भी काम किसके आते हैं, नवल वालों के काम आते हैं। तो दोनों के ही काम आते हैं, naval and military purposes both. तो इनकी जो लाइफ सेविंग अप्लायंसेस, जितने life jackets, life saving belts, ये सब इससे बनाई जाती हैं। और मिलिट्री वालों के काम क्या आती हैं, ये जो हमारी थल सेना है, प्रोड्यूसिंग रैफ्ट। रैफ्ट का मतलब होता है कुछ ऐसे प्लेसेस, जैसे हम आपको ये बताएं, देखें, देख सकते हैं आपसे कि उसमें कोई दूसरा आइटम हम रख सकते हैं। और जैसे कोई बहुत ही कॉस्टली गन है तो गन को कहीं थोड़ा सा भी उस पर स्क्रैच ना आ जाए, कोई मैकेनिकल शॉक से बचाने के लिए उसके अंदर हम उसके लिए तैयार करते हैं प्लेस, उसके अंदर उसे रख के और उसे हम पार कर देते हैं या शिपिंग कर देते हैं। तो कहने का मतलब produce raft to transport heavy guns and vehicles over water. जब हमें वाटर के ऊपर से उन्हें गुजारना होता है तब ये रैफ्ट, रैफ्ट का मतलब होता है उनके लिए रोड का टाइप का मटेरियल तैयार करना, ठीक है। तो ये जो KAPOK fibres हैं बहुत navals as well as military purposes में बहुत काम के हैं, ठीक है। कुछ इंस्ट्रूमेंट आपको दिखाएं। इसके बाद देखते हैं अगर हम इसे कंप्रेस कर लेते हैं उस कंडीशन में kapok fibres have capacity thirty six time more than own weight in water, मतलब अपने से छत्तीस गुना ज़्यादा वजन को ये सपोर्ट करेगा, मतलब डूबने नहीं देगा। It retains buoyancy even after quite gradual, only ten percent after a month of continued immersion. मतलब कह रहा है कि इसकी जो buoyancy में कमी आएगी वो बहुत लो आएगी। एक मतलब एक कंटिन्यू एक मंथ तक अगर हम इसे इमर्ज कर रहे हैं वाटर में, तब भी इसकी जो उपलब्धता है, जो इसकी buoyancy मतलब power to flow on the water surface, वो केवल थोड़ी सी ही कमी आएगी इसमें, ठीक है।
इसके बाद एक क्वालिटी है इसके अंदर लो थर्मल कंडक्टिविटी, ठीक है। इसकी वजह से it is excellent material for insulating ice boxes, refrigerators, cold storage plants, offices, theatres and aeroplanes. उनमें ये क्या करता है, इंसुलेटिंग मटेरियल के लिए काम आता है, मतलब इंसुलेटिंग आइस बॉक्सेस को इंसुलेट करता है। इसमें कवर करके रख देते हैं तो जो बर्फ़ होता है वो बिल्कुल भी मेल्ट नहीं करता है, क्योंकि इसकी जो कंडक्टिविटी है वो कम है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसके लिए। इसके बाद देखते हैं they are good absorber, sound के गुड। इससे पहले भी साउंड के एब्जॉर्बर थे, मतलब क्वायर वाले फाइबर भी साउंड एब्जॉर्बर थे, बट ये क्या है, जो ध्वनि वाला इंसुलेशन होता है साउंड को, जैसे एरोप्लेन में जो आवाज़ें आती हैं बाहर वो बिल्कुल नहीं आती, तो वहाँ पे ये यूज़ किया जाता है। तो ये ध्यान रखें, acoustic insulation in aeroplanes, cabin, tanks, broadcasting studios, जो हमारे रेडियो प्रसारण या टीवी प्रसारण जो होता है वहाँ से जो स्टूडियोज होते हैं उन्हें कवर करने के लिए, थिएटर्स एंड हॉस्पिटल्स, उन सब में साउंड प्रूफ मटेरियल के फॉर्म में ये यूज़ किया जाता है। इसके बाद आगे क्वालिटी है इसकी कि जो ये मटेरियल होता है fibre content mattresses, material small fibre can be dry sterilised without losing their original quality. मतलब स्टरलाइजेशन के बाद भी अगर इस मटेरियल को हम स्टरलाइज कर दें, मतलब जो भी इसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म उन्हें किल कर दें, फिर भी इसकी क्वालिटी जो है वो डिस्ट्रॉय नहीं होती है। इसलिए ये बहुत ही परफेक्ट मटेरियल है, मतलब इंडिस्पेंसेबल मटेरियल इन हॉस्पिटल, मतलब without it hospital can not operate, ठीक है। तो indispensable material for the hospital किस क्वालिटी की वजह से कि जो इसके गद्दे होते हैं जिन हॉस्पिटल में, उन्हें अगर स्टरलाइज करा जाता है, क्योंकि वहाँ पर डिफरेंट टाइप के पैथोजन एंड होते हैं, उन्हें स्टरलाइज करा जाता है टाइम टू टाइम, उसके बावजूद भी वो चेंज नहीं करे जाते, क्योंकि उनकी जो क्वालिटी जो होती है उनमें कोई भी चेंज नहीं आता है, ठीक है। इसलिए जो हॉस्पिटल वर्क में काफ़ी इंपॉर्टेंट आइटम है। इसके बाद एक पॉइंट होता है इसके बाद कि they use in lining sleeping bags, mackintoshes, surgical bandage and clothing of aviators. दो पॉइंट ध्यान रखें इसमें, सर्जिकल बैंडेज के फॉर्मेशन करने में और जो एविएटर्स होते हैं हमारे यात्री, उनके जो कपड़े बनाए जाते हैं वो इनसे बनाए जाते हैं। जैसे आप देखते हैं ये सर्जिकल बैंडेज, ये आपके क्लॉथिंग ऑफ एविएटर्स। इसके बाद ये आप देख रहे हैं बॉडी, ये मैकिनटॉश और ये लाइफ सेविंग जो डिवाइसेस होती हैं जिसके अंदर बिल्कुल बंदा पैक हो जाए और किसी तरीके के एनवायरमेंटल फैक्टर कितनी भी ठंड हो उससे कवर कर सकता है खुद को। इसके बाद देखते हैं these fibres are chemically modification के बाद एक्ट करते हैं as a substitute of absorbent cotton. देखिए कॉटन में हमने तीन चार कॉटन बताई थी, जो एब्जॉर्बेंट कॉटन का फंक्शन होता है वो इन फाइबर्स के थ्रू substitute किया जाता है, बट बिफोर नहीं, आफ्टर केमिकल मॉडिफिकेशन के बाद they act as a substitute for absorbent cotton. इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट दें, कपूक सीड्स, जो इसके सीड्स होते हैं उनमें twenty twenty five percent non drying oil होता है, जो कि एक इंपॉर्टेंट लुब्रिकेंट है for soap making and for cooking as well.
अब आता है लास्ट में जो रेसिडुअल मास होता है इनके सीड से, उसे एज ए फीड हमारे जो कैटल्स होते हैं उनके काम आता है फूड के, क्योंकि उसमें 26% प्रोटीन होती है। एक लास्ट इंपॉर्टेंट क्वालिटी कि दे आर इनफ्लेमेबल, मतलब ये इनमें आग नहीं लग सकती। So they are used in fireworks, जो इंडिया में फायर वर्क का काम होता है उसमें ये यूज़ किया जाता है। अब इस क्रॉप की हिस्ट्री के बारे में देखते हैं कि कहाँ पे ये नेटिव है। ट्रॉपिकल अमेरिका में ये नेटिव है वहाँ पे। उसके बाद इसकी तीन वेराइटीज हैं, कैरिबिया, गुआनेंसिस, पेंटेंड्रा। पेंटेंड्रा की हम बात कर रहे हैं। डिस्ट्रीब्यूशन का वेस्टर्न इंडिया, वेस्टर्न इंडिया मतलब ये गुजरात वाला जो पोर्शन आपका है, ये Malaysia, Indo China, Indonesia, Philippines. सबसे ज़्यादा कहाँ ग्रो करा जाता है? indonesia में, ठीक है, ध्यान रखना है आपको ये पॉइंट। और अपना इंडिया में, वेस्टर्न इंडिया में लार्जेस्ट प्रोड्यूसर कौन है? indonesia. स्पेशली इसका जो जावा वो है स्टेट है Java island, but now in Thailand, Cambodia, East Africa and India में भी ग्रो करा जाता है। सबसे बड़ा जो खरीदार है, बायर्स कौन है इसका? यूएसए, इम्पोर्टर, ठीक है। चीप का, अब हमारे इंडिया में जो वेस्टर्न इंडिया में ग्रो करा जाता है तो उसमें कौन से स्टेट आते हैं? हमारा देखिए West bengal आता है, मोर देन 50% तो West bengal से आता है, कुछ हद तक तमिलनाडु, बिहार, आसाम एंड यूपी, ठीक है। तो आप इसमें केवल बंगाल को ध्यान रखें, ठीक है। बंगाल सबसे ज़्यादा जो था क्वायर केरला में था और ये बंगाल में होता है, रेमी फाइबर्स, सॉरी आपके कपोक, ठीक है। इसके बाद हम रेमी बताएंगे, अभी रेमी की बात नहीं कर रहे हैं आप लोगों से। अब आता है कि प्लांट कैसा होता है, तो प्लांट में हमें दो बातें केवल ध्यान रखना है कि कोई स्पेशल रिक्वायरमेंट ऑफ रेनफॉल वो अगर है उसके बारे में बात करते हैं, अदरवाइज कोई इंपॉर्टेंट बात इस सेक्शन में नहीं है। ट्री होता है डेसिडुअस, मतलब आप समझते हैं कि उसमें एक पतझड़ होता है, ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट जिसकी जो हाइट होती है 10 से 13 मीटर, काफ़ी ऊंचाई वाला होता है, एंड सपोर्टेड बाय दी, हाँ एक पॉइंट यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, बटरेसेस, ये रूट्स होती हैं, buttresses at the base, जो प्लांट होता है जैसे लाइक that, इसकी, इसके इस पे जो होता है बेस पे बटरेसेस पाई जाती है, फंगल एसोसिएशंस होता है। फ्रूट्स कैसे होते हैं इसके? एलिप्सॉइडल, लेदरी, पेंडुलस कैप्सूल, जो आपने देखा था जिसमें मतलब फाइबर्स निकल रहे थे इस तरीके से। Usually tapering at both end, दोनों एंड पर कहीं ना कहीं थोड़ा सा पॉइंटेड होते हैं टेपरिंग। ट्री जो होता है वो leafless when fruits are ripe, जब इसके फ्रूट पक जाते हैं तो उसका ट्री जो होता है वो अपनी लीफ को ड्रॉप आउट कर देता है, बिल्कुल ट्रीलेस हो जाता है। अब हम बात करेंगे एग्रो क्लाइमेटिक कंडीशंस, किस तरीके की ये कंडीशन रिक्वायर करता है टू ग्रो। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है यहाँ पे एनुअल रेनफॉल चाहिए इसे 120 टू 150 सेंटीमीटर। दूसरा टेम्परेचर जो है कम से कम नाइट में 19 डिग्री सेंटीग्रेड से कम होना चाहिए, और जो सॉइल होना चाहिए वो उसके लिए वोल्केनिक लोम सॉइल, जैसे indonesia में बताया सबसे ज़्यादा ग्रो करता है, तो वहाँ तो वोल्केनिक लोम होती है, वहाँ भी आराम से ग्रो कर जाता है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट चीज़ इसके लिए है।
अब हम बात करते हैं हार्वेस्टिंग एंड प्रोसेसिंग। उसके लिए क्या करते हैं यहाँ पे, कहाँ से मिलता है ये फाइबर? फ्रूट से मिलता है, इनर वाल से फ्रूट की। तो उसके केस में हम बात करते हैं कि फ्रूट्स आर क्लिप्ड, मतलब पिकअप कर तोड़ लिए जाते हैं hand when colour change to brown. जब ब्राउन कलर के फ्रूट्स होते हैं तब उन्हें वहाँ से ड्राफ्ट कर लेते हैं, मतलब पिक कर लेते हैं। एंड सरफेस जो होती है उनकी रिंकल्ड, उस समय उनकी तरफ ऐसी थोड़ी सी रिंकल्ड हो जाती है। स्किल्ड जो क्लाइंबर्स हैं, क्या क्लाइंबर का मतलब होता है जो लेबर, जो मैकेनिक हैं, स्किल्ड पर्सनल, जो स्किल्ड क्लाइंबर्स होते हैं जो चढ़ के तोड़ते हैं, to do work as harvesting season is very brief. क्योंकि हम इसमें हैंड से करेंगे तो काफ़ी टाइम लग जाएगा, क्योंकि सीजन जो है बहुत छोटे टाइम के लिए आती है, बहुत ही लीस्ट टाइम के लिए आती है। इसलिए जो स्किल्ड वर्कर्स होते हैं, मतलब जो लेबर कॉस्ट है वो थोड़ा ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि इसमें बहुत कम सीजन होती है इसके हार्वेस्ट करने, तो उसी सीज़न में हार्वेस्ट करना है, तो हम बहुत तेज़ी से, मतलब कहना चाहिए हम बाई लेबर, बाई भाड़े पे हम इसे तोड़वा लेते हैं जल्दी से फ्रूट्स को इनके। ठीक है गाइस, अब हम जो इनके फाइबर्स हैं उनकी बात करते हैं, उनकी क्वालिटीज़ की बात करते हैं कि क्या क्या क्वालिटीज उनमें होती है। तो इनकी सबसे इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखना है कि एक सिंगल फाइबर होता है, एक सिंगल सेल ही होती है पूरे फाइबर में। ठीक है, विद बल्बस, इसका जो बेस होता है वो बल्बस होता है, मतलब चौड़ा सा। ठीक है, और एक सिंगल सेल होती है पूरे फाइबर को रिप्रेजेंट करती है। इंडिविजुअल फाइबर की अगर हम लेंथ की बात करें तो point eight to three centimetre long होता है, थिन वाल्ड होता है और एक वाइड एयर फील्ड ल्यूमेन भी पाई जाती है। सिल्क की तरह इसमें चमक होती है ड्यू टू द वैक्सी या रेजिनस कोटिंग होती है इसकी जो बाल हो उस पर, और फाइबर जो होते हैं light in weight, only one cotton की अगर हम बात करें उसे सिक्स टाइम्स लेस होते हैं। ठीक है, कॉटन के फाइबर से वजन, और because of their short soft lustres untwisted and brittle nature की वजह से ये फाइबर जो होते हैं बुनाई में नहीं आते, इनसे धागा नहीं बन सकता, सबसे इंपॉर्टेंट बात है ये। ठीक है, तो फिर क्या होगा, but a chemical process to rough the surface of hair so now have been devised. उसके लिए हम क्या करते हैं कि इनसे कुछ चीज़ें तैयार हो जाएँ तो इन्हें केमिकल प्रोसेस के थ्रू इनका ट्रीटमेंट करते हैं, और इससे क्या होता है इनकी सरफेस थोड़ा सा रफ हो जाती है। The modified fibres mixed with the other fibres and can be spin readily. इसके बाद वो बुनाई में दूसरे फाइबर के साथ मिक्स करके उनसे हम कुछ आइटम बना सकते हैं, बट एज नॉर्मल कंडीशन में इनसे कोई भी टाइप का धागा यार मतलब नहीं बना सकता, because they are small size, soft, lustrous, untwisted in nature and brittle. Brittle का मतलब जरा सा भी हमने अगर उन्हें थोड़ा सा ट्विस्ट करना चाहे तो ब्रेक हो जाएंगे गाइस। ठीक है, अच्छा इंपॉर्टेंट बात, KAPOK में जो सेलुलोज का कंसंट्रेशन होता है वो सिक्सटी फोर होता है, और लिग्निन देखिए तेरह परसेंट लिग्निन का मतलब होता है बहुत ज़्यादा ब्रिटल होते हैं, ज़रा सा भी हम उन्हें थोड़ा सा लचाएंगे इधर उधर वो ब्रेक हो जाएंगे। तो ये दोनों कंसंट्रेशन आपको ध्यान रखना है।
और सबसे इम्पोर्टेंट बात कि इस प्लांट के substitute, ये तो खुद में substitute था जूट का, अब इसके substitute कौन कौन से हैं कि सपोज कर लीजिए कोई आइटम जूट प्लस KAPOK के साथ हम तैयार करते हैं, ठीक है। अब KAPOK की वजह से KAPOK हमें नहीं मिल पा रहा है, ठीक है, तो इसका substitute क्या होगा, जूट के साथ कोई दूसरा प्लांट, दूसरे प्लांट के फाइबर जूट के साथ मिला के हम प्रोडक्ट तैयार कर सकते हैं। तो कहने का मतलब है KAPOK के substitute जो जूट के साथ मिलकर एक आइटम बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं KAPOK को हम नॉर्मली क्या बोलते हैं, सिल्क कॉटन ट्री, ठीक है। और बॉटनिकल नेम क्या था, सीबा पेंटेंड्रा, ठीक है। अब इसके लिए अगर ये फाइबर ना मिले तो हम यूज करते हैं रेड सिल्क कॉटन, जिसे हिंदी में बोलते हैं सेमल का वृक्ष होता है, जिसे बॉम्बेक्स सीबा, ठीक है, फैमिली बॉम्बेसी। इसी फैमिली का दूसरा मेंबर होता है जिसे बोलते हैं बॉम्बेक्स सीबा, और उसमें ब्राइट क्रिम्सन रेड कलर के फ्लावर्स आते हैं और लगभग 80 स्टेमेंस होते हैं जो 6 के बंडल में प्रेजेंट होते हैं। देख सकते हैं इसे, ये प्लांट जो होता है ये सेमल का प्लांट होता है, काफ़ी इस पर स्पाइंस होते हैं और ये इसके फ्रूट से आपको फाइबर निकलता हुआ दिख रहा है। दूसरा substitute इसका है जिसे बोलते हैं वो था रेड सिल्क कॉटन ट्री, ये है वाइट सिल्क कॉटन ट्री, इसे हम येलो और गोल्डन सिल्क कॉटन ट्री भी बोल सकते हैं। इसके कॉमन नेम जो होते हैं गलगल या फिर बटर कप बोलते हैं। बॉटनिकल नेम होता है कोक्लोस्पर्मम रेडियोगोसा, ठीक है, और फैमिली होती है कोक्लोस्पर्मेसी। ये प्लांट जो होता है इसके देख सकते हैं आप कितना ब्यूटीफुल लग रहा है ये, ठीक है। ये आपका KAPOK का अल्टरनेटिव प्लांट हो सकता है, मतलब उसके लिए substitute का काम कर सकता है। इसके बाद तीसरा प्लांट आता है इसमें जो substitute है KAPOK का, वो है पोकटे, ठीक है, या पो छोटे, फैमिली सेम और बॉटनिकल नेम सेम, देखिए बिल्कुल इसी जीनस का है। सीवा पेंटेंड्रा था, यहाँ पर सीवा एक्स्टिफोलिया, ये उसका अल्टरनेटिव या substitute का काम कर सकता है। इसका पिक्चर देखें कैसा होता है, लुक लाइक that, देखिए ये पिक्चर होता है और इससे ये आपका देखा फाइबर मिल रहा है, ठीक है, इसके फ्रूट्स होते हैं। इसके बाद एक प्लांट होता है मदार, बहुत ही कॉमन प्लांट है, सब लोग जानते हैं मदार को। इसका नाम होता है कैलोट्रापिस गाइगेंटिया, फैमिली होती है एपोसाइनेसी, ठीक है, लुक लाइक that, आपको दिख जाएगा कहीं रेलवे ट्रैक पे खड़ा हुआ। और इसमें जो फाइबर आते हैं वो इस तरीके से आते हैं। ये भी अल्टरनेटिव फाइबर्स या इसका substitute हो सकता है। इसका फोर्थ प्लांट है जिसे हम बोलते हैं आकुंड, इस सेम वही है कैलोट्रापिस प्रोसेरा, फैमिली एस्क्लेपिडेसी या एस्क्लेपियाडेसी, ठीक है, लुक लाइक that, इसे देख सकते हैं आप। ये इसका ट्री होता है काफ़ी बड़ा सा और इससे मिलने वाले फाइबर्स इस तरीके के होते हैं, ठीक है, ये भी इसका substitute होता है। लास्ट में हम बात करते हैं कट्टेल, टाइफा लैटिफोलिया, ठीक है, फैमिली टाइफेसी। ये देखिए, ये इसका आपका स्पोरोफाइट है प्लांट का, और ये इससे मिलने वाले फाइबर्स होते हैं। अब इसमें हमने देखा है आपको फाइव प्लांट बताएं जो इसके substitute के फॉर्म में यूज सकते हैं। बहुत शुरू के दो जो प्लांट हैं आपके रेड, जिनमें दोनों में टर्म लगा हुआ है। क्या देखिए हमारा प्लांट क्या था, silk cotton tree. Silk cotton tree का पहला जो अल्टरनेटिव substitute हो सकता है रेड सिल्क कॉटन ट्री, और दूसरा हो सकता है वाइट सिल्क कॉटन ट्री। ये दोनों इसके इंपॉर्टेंट substitute हैं, मतलब मेजर substitute. और ये वाले जो तीन हैं आपके पोकोटे, मदार, अकुंड एंड कैटेल, ठीक है, ये इसके माइनर substitute हैं। तो कह रहा है कि बोथ फर्स्ट एंड सेकंड वाले यील्ड सीड हेयर, सीड से जो हमें मतलब फाइबर मिलते हैं उन्हें हम बोलते हैं flax, that can be used as a substitute for kapok. Semal flax has many of the quality of the Java type of kapok, but it is more brown और yellow in colour and less resilient. मतलब अल्टरनेटिव बिल्कुल है, मगर इसमें इंपॉर्टेंट बात क्या है कि कपोक जो होता है वो ज़्यादा रेजिस्टेंट होता है, मगर ये उसके मुकाबले में थोड़ा सा कम रेजिलेंट होते हैं, ठीक है। और इनका कलर जो होता है ब्राउन टू येलो होता है। इन कंप्रेस्ड फॉर्म में it can be support only ten to fifteen times its own weight, मतलब उतने इफेक्टिव नहीं है जितना कपोक रियल में होता है। ये जो फाइबर्स हैं आपके white and red silk cotton tree, ठीक है, ये केवल अपने वजन का पंद्रह से या दस टाइम्स ज़्यादा वेट को ही सपोर्ट कर सकते हैं, जबकि वो अपने वेट से थर्टी फोर टाइम ज़्यादा वेट को सपोर्ट कर सकता है गाइस। तो आपने आज देखा KAPOK fibres क्या होते हैं गाइस। ये एक जूट अल्टरनेटिव या जूट का substitute है and it is a surface fibre, ठीक है। कैसे फाइबर है? सरफेस फाइबर। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो रखें सरफेस फाइबर है ये। और बॉटनिकल नेम क्या होता है? Ceiba pentandra. Silk cotton trees का कॉमन नेम होता है। It is a substitute of jute. और इसके बहुत सारे खुद के अपने एप्लीकेशंस होते हैं। आपने देखा ये नवल में एक्सरसाइज में, नवल में आर्मी के जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उन्हें और आपके मिलिट्री ऑपरेशन दोनों में यूज़ किया जाता है। Thank you very much.